Indian Hotels इस पर करते हैं फोकस। आशीष है हमारे साथ तैयार बताने के लिए क्या है नतीजों पर अनुमान। आशीष, स्टॉक तो एक्टिव रहा है, हमारे experts ने रेकमेंड भी किया है, नतीजे इसके कैसे रहेंगे?
दीपांशु, नतीजे भी आपको बढ़िया देखने को मिलेंगे और हर पैरामीटर पर नतीजे अच्छे एक्सपेक्टेड हैं। सबसे पहले रेवेन्यू का आंकड़ा देखते हैं, सत्रह परसेंट की ग्रोथ यहाँ पर पिछले साल के मुकाबले देखने को मिल सकती है, यानी सोलह सौ पच्चीस करोड़ से बढ़कर उन्नीस सौ करोड़ का आंकड़ा आपको देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं ऑपरेशनल परफॉर्मेंस की, तो एबिटा में छब्बीस परसेंट की बढ़त एस्टिमेटेड है, पाँच सौ पैंतीस करोड़ से बढ़कर छह सौ पचहत्तर करोड़। और मार्जिन के लिहाज से भी देखें तो एक्सपांशन ठीक ठाक है, तैंतीस प्रतिशत राउंड फिगर से बढ़कर करीब साढ़े पैंतीस से छत्तीस परसेंट के एबिटा मार्जिन आपको देखने को मिल सकते हैं। और मुनाफे में भी अगर आप देखें तो इकतीस परसेंट की बड़ी बढ़त है, तीन सौ अट्ठाईस करोड़ से बढ़कर चार सौ तीस करोड़। और ओवरऑल एवरेज रूम रेट्स में आप देखें तो पिछले साल के मुकाबले चौदह परसेंट की काफ़ी बढ़त है। हालांकि टैक्स रेट थोड़ा सा बढ़ेगा इस तिमाही के दौरान, लेकिन आगे जाकर जो स्पिरिचुअल टूरिज्म है या फिर नए एक्सपांशन प्लान्स है, इसके ऊपर क्या कंपनी के विचार है ये जानना काफ़ी ज़रूरी है। नतीजे हर लिहाज से काफ़ी बढ़िया एस्टिमेटेड है।
हम्म, तो नतीजे हर लिहाज से काफ़ी बढ़िया रहेंगे। आज सुबह कुणाल जी ने भी रिकमेंड किया था और कल सुमित जी की भी रिकमेंडेशन थी और स्टॉक में भी वहाँ से अच्छा मोमेंटम आया है। आइए, एस बी आई सिक्योरिटीज़ के सनी अग्रवाल साहब भी हमारे साथ शो पर जुड़ रहे हैं, जय ठक्कर का भी करेंगे स्वागत। सनी जी गुड आफ्टरनून। एक बार जरा Indian Hotels पर आपकी भी राय लेना चाहूँगा। ट्रैवल सीजन भी जोर शोर में चल रहा है, बट पिछले क्वार्टर के नंबर्स कोई खास एक्सपेक्टेशन आपकी सर?
Uh, yeah, good afternoon, Deepanshu. Good afternoon, everyone. I think uh, uh, hotel as an industry uh, ये क्वार्टर में नतीजे अच्छे ही रहेंगे सभी के, और जिस तरह से एक एक्सपेक्टेशन है कि इंडियन होटल के नंबर uh, जो दिसंबर क्वार्टर में अच्छे थे, मार्च क्वार्टर में भी वो उसका एक कंटिन्यूएशन हमें देखने मिलेगा। And to that extent I think stock price भी वो रिफ्लेक्ट कर रहा है। I think मोटा मोटी अब जो कंपनी है सत्रह सौ अठारह सौ करोड़ का सालाना प्रॉफिट बनाने लग गई है, और जिस तरह से कहीं ना कहीं बैलेंस शीट डिलीवरेजिंग हुआ है, एसेट लाइट मॉडल पर कंपनी शिफ्ट हुई है, और जिस तरह से ए आर आर और एवरेज रूम रेट जिसे हम कहते हैं उसमें कहीं ना कहीं अपटिक देखने मिल रहे हैं। मुझे लगता है कि entire hotel as an industry is in sweet spot for next two to three years, और जो अर्निंग ग्रोथ का जो सिलसिला है, हालांकि ऑन अ हायर बेस में भी एफ वाई ट्वेंटी फाइव में थोड़ा कम होते दिखेगा, बट जो अर्निंग ग्रोथ है वो कहीं ना कहीं स्ट्रक्चरली दो तीन साल के लिए पूरे होटल इंडस्ट्री में आती हुई दिख रही है। और Indian hotel definitely one of the largest hotel chain in India, उसको इस, इसका बेनिफिट इससे आते ही दिखेगा। एट द सेम टाइम जो छोटी होटल कंपनीज है, जैसे रिसेंटली लिस्टेड कंपनी है एपीजे सुरेंद्र द पार्क के नाम से जो जानी जाती है, ईस्टर्न इंडिया में काफी बड़ा इनका होल्ड है, उसमें भी हमें एक्सपेक्टेड है कि कहीं ना कहीं नतीजे अच्छे आएंगे। तो I think entire hotel industry is in sweet spot.
Okay, तो ये है आपके लिए पूरे पूरे होटल इंडस्ट्री पर जबरदस्त एक्शन होता हुआ दिख रहा है। नतीजे आने की तैयारी में है Indian Hotels के, और देखते हैं नंबर्स मजबूत आने की उम्मीद है भी। मजबूत नंबर्स आएंगे या कमजोर dalmia bharat के, बताने के लिए तैयार हैं आशीष। आशीष बताया अनुमान, आज ही है ना रिजल्ट्स?
बिल्कुल सर, नतीजे जो हैं ठीक ठाक ही देखने को मिल सकते हैं फिलहाल।
ठीक ठाक से क्या मतलब?
अब दिक्कत मैं बताता हूँ, ऑपरेशनल परफॉर्मेंस तो अच्छी है, एबिटा तो यहाँ पर तेरह साढ़े तेरह परसेंट की ग्रोथ आ जाएगी, मार्जिन भी एक परसेंट बढ़ जाएंगे, लेकिन मुनाफे में एक्सेप्शनल आइटम है, वो भी भारी भरकम है, तो इसके चलते तकरीबन पचास परसेंट की गिरावट है।
हाँ। हम्म।
इसके लिए ओकेश नंबर्स हैं, पिछले साल के मुकाबले जो रियलाइजेशंस हैं इसमें पाँच परसेंट की गिरावट देखने को मिलेगी, क्योंकि तिमाही के दौरान जो सीमेंट की कीमतें ये घटी हैं। अब सारे आंकड़े मैं आपको बता देता हूँ। रेवेन्यू यहाँ पर सात परसेंट की ग्रोथ है, चार हज़ार एक सौ सत्तर करोड़ का आंकड़ा एक्सपेक्टेड है। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि ऑपरेशनल फ्रंट पर एबिटा तेरह परसेंट की बढ़त देखने को मिलेगी, सात सौ सात करोड़ से बढ़कर आठ सौ एक करोड़। और मार्जिन्स के जैसे कि मैंने बताया कि ऑलमोस्ट एक प्रतिशत के आसपास का एक्सपांशन है और मुनाफे में जो डेंट देखने को मिल रहा है वो एक्सेप्शनल आइटम की तरफ से है, और अगर उसे हटा के देखें तो नतीजे अच्छे, दो सौ छियानवे करोड़ है एडजस्टेड बेसिस पर अगर आप देखें तो मुनाफे का आंकड़ा एक्सपेक्टेड जो कि पिछले साल करीब पाँच सौ नब्बे करोड़ था। नंबर ठीक ठाक आ रहे हैं सर,
नंबर्स अच्छे रहने की उम्मीद आप कर सकते हैं। यहाँ पर dalmia bharat आज अपने नंबर्स पेश करेगा, माफ़ कीजिए कर लेना, आज ही आज
आज आज।
आज।
dalmia bharat आज ही है, ठीक है, आज है। मोस्टली बाजार बंद होने के बाद, आज बाजार बंद होने के बाद Dalmia Bharat, Syngene, Oracle, AU small finance bank और इंडियन होटल पांच वायदा कारोबार के।
hmm.